क्या यूके में 100% स्कॉलर्शिप से आप पढ़ सकते हो तो चलो आज हम इसी बारे में डिसकस कर लेते हैं मेरा नाम है मौसमी मैं यूके में रहती हो और मैं यूके की लाइफ, जॉब, स्टुडी, ट्रावल के बारे में बहुत सारे वीडियो बनाती हो अभी चल रहा है मेरे यूरोप की ट्रावल सीरी जिसका नाम है 100 यूरोप ट्रेप तो अगर आपने अभी तक नहीं देखा है त यूटूब के शॉर्ट सेक्शन में जाना मैं हर दिन मीनी ब्लॉग के रूप में मेरे घूमने के स्टोरी डालती हूँ तो अब चेक आउट तरूर करना आपको बहार अच्छा लगेगा तो अभी बात करते हैं आज के वीडियो के बारे में तो यूके में पढ़ने के तो मेरे लिस्ट का सबसे पहला स्कॉलर्शिप है यूएल इंटरनेशनल पोस्ट ग्राजुएट स्कॉलर्शिप ये स्कॉलर्शिप 50,000 पाउंड का स्कॉलर्शिप है ये आपका लीविंग कॉस्ट ट्यूशन फी और एक्कमेडेशन को कवर करता है तो अगर आपको पता है तो यूएल का मतलब है यूणिवर्सिटी ओप आर्ट्स लंडन ये उनिवर्सिटी लंडन का है और इसके अंदर में छे कॉलेज़ेस आता है तो आपका एडमिशन उस छे में से कोई भी एक कॉलेज में हो जाता है तो आप इस स्कॉलर्शिप के लिए अपलाई कर सकते ह हो यह स्कॉलर्शिप फुल टाइम मास्टर कोर्स के लिए है जो कि आपका ट्यूशन फी एकॉमडेशन और लिविंग कोस्ट को कवर करता है यहां पर आपकी सारी एलिजिबिलिटी है कि यूएल के कॉलेजेस में 2023 और 4 में आपका एडमिशन हो आपका कोर्स इस क्याटेग कि जिसमें इंडिया, इंडोनेशिया, पाकिस्तान, नेपाल भी आता है बाकी आप दूसरे कंट्री से हो तो भी अपनी कंट्री यहां से चेक कर सकते हो इस स्कॉलर्शिप को अपलाई करने का डेडलाइन है 30 जून 2023 और डिसीजन आएगा मीड़ अगस्त में और आपका कोर में से किसी कंट्री को हो तो आप अपलाई कर सकते हो यह 10,000 पाउंड मेंस 10 लाग ट्यूशन फी के लिए दे रहा है और वो आपका कोर्स वान इयर का पोस्ट ग्रेजुएट कोर्स होना चाहिए टोटल स्कॉलर्शिप मिल रहा है 200 स्कॉलर्शिप और ओफर कर रहा है अगर एक में अगर आपने अड्मिशन लिया 2023-2024 के लिए तो फिर आप इस स्कॉलर्शिप के लिए अपलाई कर सकते हो तो नेक्स्ट स्कॉलर्शिप बोलने के पहले आई वुड लाइक तो थैंक अम्बर स्टुडेंट फॉर स्टुडेंट फॉर इस वीडियो अम्बर करते हो तो एकदम हैजल फ्री है और बुक करने का तरीका बिल्कुल सिंपल है इनके वेबसाइट पे जाओ वेबसाइट पे जाके आपको एक फॉर्म मिलेगा आप फॉर्म को फील कर दो और एम्बर स्टुडेंट के एक रिप्रेजेंटेटिव आपको कॉल करेंगे आप उनके पास अपनी सारी रिकॉर्मेंट बताओ और आपके रिकॉर्मेंट के बेसिस पे वो आपको एक स्टुडेंट अकॉम्डेशन दे देंगे जैसे कि इंडिया में बैट के हमें ज्यादा नॉलेज नहीं होती है कि हम लंडन की इनुवर्सिटी में एडमिशन तो ले लि कितने माल्स विदिन चाहिए आपकी क्या क्या रिकॉर्मेंट है एक और पॉजिटिव पॉइंट जो कि मुझे बहुत अच्छा लगा कि अगर आप उनके वेबसाइट पर जाती हो आपको कोई प्रॉपर्टी अच्छी लगती है बट उसमें क्या है कि शेरिंग रूम है ब पर फिर भी आप अपने रिकॉर्मेंट उनके रिप्रेजेंटिटिव के पास बोल सकते हो और वो आपके रिकॉर्मेंट के बेसिस पे आपको एक रूम प्रोवाइड करेंगे यह तो सबसे ज्यादा बेस्ट लगा मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में अटाइच कर दिया है अपने इनिवर्सिटी के अकॉर्डिंग बुक कर सकते हो फॉर्म फिल करो उनका कॉल आजाएगा और आगे के स्टेप बहुत ईजिली आपके लिए हो जाएगा तो जितने भी सेप्टेंबर इंटेक में आने वाले हो जल्दी से अपना रूम बुक कर लो क्योंकि फिर यहा थोड़ा सा टफ टाइम है तो इसलिए जल्दी से जितना जल्दी हो पाए अपना student accommodation book करो अब next बात करते हैं एक और interesting scholarship की जो की उनके लिए बहुत अच्छा है जो distance learning में कुछ भी degree करना चाते हो like आप अपने home country में रहो आप इंडिया में ही रहो बट आप UK की university से master's कर सकते हो तो इस scholarship का नाम है Commonwealth Distance Learning Scholarship इस scholarship के तुरू आप अपने home country में ही रह लो इंडिया में ही रह लो बट UK की university से आप अपने degree कर सकते हो इस scholarship का full name है Commonwealth Distance Learning Master's Scholarship और इसके तुरू आप part time master course के लिए UK की university में enroll हो सकते हो और अपने home country में बैठके उसे complete कर सकते हो तो यह है eligibility तो यह है eligible countries जिसमें इसे इंडिया, पाकिस्तान, नाइजेरिया और इतने सारे countries है और इसका यह है application process यह है selection process और यह है general condition और यह है आपको कैसे apply करना है तो next scholarship है Scotland specific तो अगर आप Scotland में university में admission लेते हो तो ही आप इस scholarship के लिए apply कर सकते हो तो इस scholarship के अंदर में कोई एक इंडिविविव scholarship नहीं है अगर आप Scotland की university में admission लेते हो तो बहुत सारे option है आपको अभी में website पर आपको चेक करके लिखाती हो कि आप कहां कहां से जाके apply कर सकते हो इस section में काफी सारे scholarships के option है अगर आप Scotland की university में admission लेते हो यह है commonwealth scholarship and fellowship plan so इसके अंदर में 800 लोगों को मिल सकता है next है fall bright award तो deadline है 10th of October 2023 और यह scholarship आपका tuition fee प्रवाइड करेगा आपका personal living expenses और यह बाकी सारी चीजे चो कि आप पढ़ सकते हो और यह है इसके सारी eligibility तो आप बात करते हैं मेरे last scholarship के बारे में तो यह बस बोमेंस के लिए है तो अगर आप लड़की हो and STEM field के हो science, tech, engineering and mathematics तो आप इस scholarship के यह दो option available है first कि आप master's के लिए UK आ रहे हो तो भी apply कर सकते हो या फिर second कि आपने PhD कर रखिया और fellowship के लिए यहाँ पे आने वाले हो तो तब भी आप इसके लिए apply कर सकते हो तो यह scholarship ब्रिटीश काउंसिल से provide किया जाता है वोमेंस के लिए अगर आप स्टेम से हो तो इस scholarship के दो option है एक तो आप master's के लिए इसके लिए apply कर सकते हो second आप fellowship के लिए apply कर सकते हो तो master's के लिए eligible तभी हो अगर आप science, technology, engineering और mathematics programming के लिए enroll करते हो और अगर आप fellowship के लिए apply करना चाहते हो तो भी आपकी PhD स्टेम में होना चाहिए तो यह थे मेरे टॉप scholarship अगर आपको कुछ और भी scholarship के बारे में जानना है कोई specific college के बारे में या कुछ भी या तो apply कैसे करें या कुछ भी डाउट हो तो आप मेंको comment section में पूछ सकते हो वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कर देना नीचे नीचे गीला है मैं सची मेरा last मैं थोड़ा creative और ground पे बनाओ बट नीचे पुरा गीला है मेरा jeans कीला हो रहा है खेट छोड़ो तो वीडियो अच्छा लगे तो please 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 like कर देना बहुत research करके मैंने य चैर करना उनको भी help हो जाएगी क्योंकि लोगों को पता ही नहीं होता है scholarship के बारे में सब सोचते हैं युकर में पंडे नहीं जाना है क्योंकि बहुत जादा costly है और जो आते है इतने सारे पैसे देके आते है तो उनको बहुत जादा help हो जाएगी तो मैं मिलती हूं मेरे next video में नेक्स्ट वीडियो मेरे पैरीज का ट्रावल ब्लॉग होने वाला है तब तक के लिए बाइबाइब टेक कियर